Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. तो इस लेक्चर के अंदर हम आपका डिस्कस करेंगे सुपर कंडक्टिंग मटेरियल या फिर आपका बोले Superconductivity को। Next is superconductivity superconductivity ठीक है। Superconductivity का जो आपका कंसेप्ट था ये आपका दिया था हेक कैमरलिंग ऑन्स ने, ठीक है। ये साइंटिस्ट था जिसने Superconductivity का कंसेप्ट आपका दिया। इसने बताया कि अगर आपका temperature less than critical temperature है तब आपका क्या होता है, the material behaves as superconductor. लेकिन हमारी जो डेफिनेशन है, यानी कि जो टेक्निकल डेफिनेशन आती है एग्जाम्स के अंदर, उसके हिसाब से अगर हम Superconductivity की बात करें तो Superconductivity का मतलब आपका क्या होता है, the condition at which resistance will become zero. वो कंडीशन जहां पे आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है। और या फिर हम इसको बोलें when the material behaves as perfect diamagnetic, जब मटेरियल आपका किसकी तरह काम करना शुरू कर दे, परफेक्ट डायमैग्नेटिक की तरह काम करना शुरू कर दे, तब उस कंडीशन को हम बोलते हैं आपकी कौन सी कंडीशन होगी, Superconductivity की कंडीशन आपकी आएगी, ठीक है। तो ये आपका Superconductivity की डेफिनेशन हुई। तो इसके अंदर आपका लिखेंगे the condition at which, the condition at which, the condition at which, at which resistance of material, resistance of a material will become zero. जहां पे आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाए, will become zero आपका आ जाए, जहां पे आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाए, जीरो। या फिर द मटेरियल बिहेव्स एज, या फिर मटेरियल किसकी तरह काम करना शुरू करे, बिहेव्स एज परफेक्ट डायमैग्नेटिक, या फिर आपका मटेरियल किसकी तरह काम करना शुरू कर दे, परफेक्ट डायमैग्नेटिक की तरह, ठीक है। दोनों ही कंडीशन आपकी इंपॉर्टेंट है, ये नहीं एक कंडीशन आपकी इंपॉर्टेंट है, दोनों ही कंडीशन आपकी क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो इन दोनों का जो कंक्लूजन आपका लिखेंगे वो आपका लिखेंगे। देखो Superconductivity सिर्फ आपकी तब नहीं होती है, जैसे आपने छोटी क्लासों में पढ़ा है कि जब temperature less than critical temperature आपका हो जाए तब उस कंडीशन को आपका क्या बोलते हैं, Superconductivity. बट यहां पे आपकी एक डेफिनेशन और इसके अंदर एड हो जाती है, the material will be superconductor. The material किसकी तरह काम करेगा, will be will behaves as, behaves as superconductor. Superconductor की तरह काम करेगा कब, सुपर कंडक्टर when, कब आपका काम करेगा, when, when first condition, first condition आपकी क्या है, when temperature T is less than critical temperature, जब टेम्परेचर आपका क्या हो, लेस देन क्रिटिकल टेम्परेचर हो। और सेकंड जो कंडीशन है इसके हिसाब से आपका जो मैग्नेटिक फील्ड है, magnetic field H, it is less than critical field, ठीक है, क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड जिसको हम बोलते हैं एच सी, ठीक है। यहां से इस टेम्परेचर को आपको बोलेंगे टीसी, यानी कि आप बोलेंगे जब टेम्परेचर लेस देन टीसी हो और साथ में आपका क्या हो, H less than HC, और दोनों ही कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होनी बहुत ज्यादा जरूरी है। और ये जो आपका सुपर कंडक्टर का आपका जो इफेक्ट है, ये सबसे पहले आपका किसमें देखा गया था, ये सबसे पहले आपका देखा गया मरकरी के अंदर। It is first observed in, it is It is first observed in it is first observed in mercury. ये आपका सबसे पहले किसके अंदर देखा गया था? मरकरी, ठीक है, मरकरी, जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एच एच जी से। तो उसने इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से बनाया कि यहाँ पे आपका अगर हम टेम्परेचर ले लें, ठीक है, और यहाँ पे आपका क्या ले लें हम? रेजिस्टेंस। तो क्या होता है आपका, यहाँ पे रेजिस्टेंस आपने लिया और यहाँ पे आपका क्या लिया आपने? टेम्परेचर। तो आपका क्या आएगा, यहाँ से यहाँ तक, यानी कि कुछ डिग्री केल्विन तक तो ये आपका जीरो रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, और कुछ का मतलब 4.18 डिग्री केल्विन। और ये आपको पता है बहुत ही कम टेम्परेचर आपका होता है, प्रैक्टिकली हम कह सकते हैं इम्पॉसिबल टेम्परेचर है, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका कुछ इस तरीके से, तो यहाँ तो आपका ये काम करता है किसकी तरह? सुपर कंडक्टर की तरह। यहाँ पे आपका किसकी तरह काम करता है? सुपर कंडक्टर, यानी कि सुपर कंडक्टर रीजन के अंदर आपका रेजिस्टेंस क्या रहेगा यहाँ पे? जीरो। फिर उसके बाद में आपका रेजिस्टेंस जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका इंक्रीज हो जाएगा, और ये आपका किसकी तरह काम करना शुरू करेगा? It behaves as normal conductor, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मरकरी के अंदर कुछ और भी एलिमेंट है जिनके अंदर आप इसको देखा गया, तो उसको हम देखते हैं। आपका फर्स्ट आपका एच जी, फिर आपका बेरिलियम, फिर आपका मैग्नीज, फिर आपका एम जी, ठीक है, एटसेट्रा। इन सभी के अंदर आपका इसको देखा गया था, आ, मतलब ये सभी आपके क्या हो सकते हैं? सुपर कंडक्टर हो सकते हैं। यानी कि एक जनरल इंफॉर्मेशन के हिसाब से मैं अगर आपको बताऊं तो हम यहां से आपका कह सकते हैं ऑल, ऑल, जितने भी आपके कंडक्टर हैं, all conductors behaves as, behaves as super conductor. सारे के सारे कंडक्टर किसकी तरह काम कर सकते हैं? आपका सुपर कंडक्टर की तरह काम कर सकते हैं, but temperature will be, but temperature will be less than, less than 0.07 degree kelvin. लेकिन टेम्परेचर आपका कितना होना चाहिए? 0.0 degree kelvin, which is practically impossible. ये आपका कौन सा टेम्परेचर है? It is practically impossible temperature. ये आपका प्रैक्टिकली क्या है? It is practically impossible temperature है आपका, ठीक है। यानी कि इतना टेम्परेचर मेंटेन करना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट रहेगा। इस वजह से Superconductivity आपकी क्या होती है, आ, आ, जो आपकी Superconductivity आपकी होती है, it is very मतलब हाइपोथेटिकल चीज बोलते हैं कि भाई ऐसा पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। तो यहां से आपका ये आपका हो गया कुछ एलिमेंट आपके यहाँ से, कुछ और भी आपके कंडक्टर हैं, कमर्शियल सुपर कंडक्टर जिनको बोलते हैं। कौन से super conductor? Commercial superconductors, commercial superconductors. इनके अंदर आपका क्या क्या आता है? फर्स्ट आपका अगर हम बात करें तो पहले आपका वेंडियम गैलियम, ठीक है, आ, एक आपका होता है सेकंड आपका यहाँ पे आपका लिखते हैं सेकंड, सेकंड आपका होता है N B three जी ई, ठीक है, एन बी थ्री का मतलब नायोबियम और ये आपका जर्मेनियम। और तीसरा अगर हम बात करें तो यहाँ से आपको बता सकते हैं N B three S N, ठीक है, एस एन का मतलब आपका टिन, ठीक है। इनका जो टेम्परेचर है वो भी मैं आपको साथ साथ बता देता हूं कि ये कहां तक आपका Superconductivity शो करते हैं। तो पहले अगर हम we three जी ए की बात करें तो ये आपका शो करता है 23.5 डिग्री केल्विन तक, इतने तक आपका क्या शो करता है Superconductivity. फिर अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका रिप्रेजेंट, ये आपका शो करता है 16.8 डिग्री केल्विन तक। और अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका शो करता है 18.2 डिग्री केल्विन तक, ठीक है, eighteen point, sorry, 18.2 degree kelvin तक, इतने केल्विन तक आपकी ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं, Superconductivity आपकी Superconductivity आपकी शो करते हैं, ठीक है। उसके बाद में किसकी तरह काम करना शुरू कर देते हैं, नॉर्मल कंडक्टर की तरह। <coughs> तो ये था आपका Superconductivity के बारे में। अब यहाँ पे आपका जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और जो क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, इससे यहाँ से आपका कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये बेसिक चीजें हैं, शायद सभी को पता होती हैं कि भाई ये दोनों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होनी जरूरी है। तो यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट कंडीशन इसके अंदर आपकी आती है, सॉरी नेक्स्ट जो आपका टॉपिक आता है that is Meissner effect. तो यहाँ पे अब हम इसमें मीजनर इफेक्ट को डिस्कस करेंगे। सो मीजनर इफेक्ट, मीजनर इफेक्ट, देखो तीन टाइप के इफेक्ट मैंने अभी आपको बता चुका हूं। इससे पहले दो हम पहले पढ़ चुके हैं, एक तो Villari effect which is the which is the converse of magnetostriction, और आपका इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन का कन्वर्स इफेक्ट आपका होता है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। और यहाँ पे आपका तीसरा इफेक्ट देखने को मिल रहा है that is Meissner effect, ठीक है। ये आपका क्या बताता है, it, it tells about the perfect diamagnetism, it tells about, it tells about, about perfect diamagnetism. ये आपका किसके बारे में बताता है, परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का आपका आइडिया देता है ये, ठीक है, कि परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म आपका क्या होता है। मीजनर इफेक्ट को आपका ये भी बोल सकते हैं जब आपका लेंज लॉ अप्लाई ना हो और जैसे ठंड की वजह से आपका मैग्नेटिक इंडक्शन ना रहे, मैग्नेटिक इंडक्शन अगर आपका ना होगा तब आपका क्या होगा, वहां पे इंटरनल जो फील्ड है वो आपकी क्या हो जाएगी, जीरो आपकी आ जाएगी। देखो इससे पहले आपने डायमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में पढ़ा, तो इन डायमैग्नेटिक, इन डायमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक के अंदर आपने क्या किया था, इन डायमैग्नेटिक के अंदर आपने किया कि अगर आपकी मैग्नेटिक फील्ड ऐसी है, ये आपकी मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, ये पांच लाइन आपकी, और यहाँ पे आपने एक डायमैग्नेटिक मटेरियल को प्लेस किया, तो क्या होगा, यहाँ से ये आपकी कुछ मैग्नेटिक फील्ड तो आपकी ऐसे निकल जाएंगे भाई, यहाँ से ऐसे, यहाँ से ऐसे, यहाँ से ऐसे और यहाँ से ऐसे, और एक मैग्नेटिक फील्ड आपकी मान लीजिए यहाँ से चली गई है, ठीक है, यहाँ से आपका अंदर से चली गई। तो इंटरनल यानी कि जो इंटरनल डेंसिटी है वो आपकी क्या है, बहुत ही कम है, इंटरनल घनत्व यानी कि जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है वो आपकी दूर भाग रही है, किससे दूर भाग रही है, डायमैग्नेटिक से आपका दूर भाग रही है। तो यहां से आपका क्या आ जाएगा, B internal it is less than B external, ठीक है, ये आपने पढ़ा। और आपने क्या देखा इन डायमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर, जो म्यू आर आपका होता है वन प्लस जाई m, इसकी जो वैल्यू होती है it is less than equal to one, क्योंकि xi m की जो वैल्यू होती है that is negative, ठीक है, इसकी वैल्यू आपकी क्या रहेगी, नेगेटिव आपकी होगी। अब हम देखते हैं इन परफेक्ट डायमैग्नेटिक यानी कि सुपर कंडक्टर के अंदर आपका क्या होता है। तो यहां से in perfect diamagnetic, in perfect diamagnetic, perfect diamagnetic के अंदर आपका क्या रहेगा, in perfect diamagnetic. Perfect diamagnetic के अंदर कुछ इस तरीके का हम कह सकते हैं कि मान लीजिए ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड है, ये आपकी क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, और यहाँ पे आपने सुपर कंडक्टर को प्लेस किया, ये आपका क्या है, this is super conductor. तो अगर आपका परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म है तब आपका कुछ इस तरीके से आएगा भाई, देखो यहां से ऐसे, ठीक है, यहां से ऐसे, और ये आपका बीच में क्या है, this is super conductor, यानी कि जो इंटरनल फील्ड है इस बार this is equal to क्या हो जाएगा, जीरो आपका आ जाएगा, ठीक है। इंटरनल फील्ड आपका क्या हो जाएगा, जीरो। और इंटरनल फील्ड आपका क्या होता है, इंटरनल फील्ड जीरो का मतलब आपका क्या हुआ, this is equal to, ये आपका किसके बराबर होता है, mu naught H plus M, ठीक है, एच प्लस एम के बराबर होता है। So M it is equal to minus का एच, और यहां से जो xi m की वैल्यू होती है that is equal to minus का वन आ जाएगी, क्योंकि एम बाई एच आपका क्या होता है, this is X M. So mu R it is equal to one plus X M and this is equal to आपका क्या हो जाएगा, जीरो। तो म्यू आर की वैल्यू अगर कहीं पे जीरो गिवन है तो इसका मतलब वो आपका क्या है, परफेक्ट डायमैग्नेटिक है, वो आपका क्या है, परफेक्ट डायमैग्नेटिक है, ठीक है। ये आप याद रखिएगा, परफेक्ट डायमैग्नेटिक का मतलब आपका क्या होता है, that is mu R की वैल्यू क्या हो जाए वहां पे, जीरो आपकी आ जाए, that is perfect diamagnetic, ठीक है। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, देखो परफेक्ट डायमैग्नेटिक का मतलब कि जो आपका सुपर कंडक्टर आपका होता है वो आपका किसकी तरह बिहेव करता है, परफेक्ट डायमैग्नेटिक की तरह बिहेव करता है। तभी हम कह सकते हैं कि H is less than H C रहेगा and T is less than T C आपका रहेगा। अब हम यहां पे, ये तो मैंने आपको बता दिया इसके बारे में, अब हम यहां पे क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड को देखते हैं कि क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड आपकी क्या होती है। So next is critical magnetic field, critical magnetic field यानी कि हम बात कर रहे हैं किसकी, एच सी की। तो जो Superconductivity आपकी होती है तो यहां से हम लिख सकते हैं superconductivity will not only damage, superconductivity will not only damage, will not only damage, only damage, ना सिर्फ इससे डैमेज होती, when T is less than TC, when T is less than TC, yet जबकि आ, आ, इसके साथ साथ आपका क्या होता है, only T is less than TC but also, but also when H is less than H C, जब एच आपका किससे कम हो जाए, क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड से आपका कम हो जाए। तो इसका मतलब हम दोनों कंडीशन पे देखो, दो कंडीशन आपकी आती हैं क्या, एक तो अगर आपका बोले भाई T is less than T C है, H is greater than H C है, तब आपका किसकी तरह काम करेगा, तब ये क्या होगा, नॉर्मल कंडक्टर की तरह काम करेगा, नॉर्मल कंडक्टर की तरह काम करेगा। सेकंड कंडीशन, ये आपकी फर्स्ट कंडीशन है, सेकंड कंडीशन के हिसाब से अगर टेम्परेचर बढ़ जाए और मैग्नेटिक फील्ड आपकी कम हो तब भी आपका किसकी तरह काम करेगा, तब भी नॉर्मल कंडक्टर की तरह काम करेगा ये, ठीक है। और एक आपकी कंडीशन कुछ इस तरीके से आ जाए, तीसरी जो कंडीशन है T is less than T C and H is less than S C, सिर्फ तभी हम बोलेंगे it behaves as super conductor, तब यह किसकी तरह काम करेगा, सुपर कंडक्टर की तरह आपका काम करेगा, ठीक है। तो क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड की जो डेफिनेशन होगी वो कैसे देंगे, क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड को आपका बताएँगे critical magnetic field, critical magnetic field, और इसको आपका बताएँगे कि H C it is equal to H naught, जो पहले से आपकी प्रेजेंट थी, यानी कि, अ, जो जीरो डिग्री पे कह सकते हैं या उससे पहले आपका एच नॉट, और यहाँ से one minus T divided by T C का स्क्वायर, ठीक है। इसको आपका बोल-, बताते हैं कौन सी, this is your critical magnetic field, ठीक है। और ये आपका कब वैलिड है, when, when T is less than T C, जब आपका टेम्परेचर किससे कम हो, लेस देन क्रिटिकल टेम्परेचर से कम हो। तो यहाँ से इन दोनों के बीच में जो आपकी रिलेशन बनेगी इस कर्व के हिसाब से वो कुछ ऐसे बना सकते हैं, this is H C और ये आपका टेम्परेचर है T, sorry this is H, तो यहाँ से this is H C और इसको बताते हैं आपका टी सी, और इन दोनों को आपका मिला देते हैं ऐसे इस टाइप से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका नॉर्मल स्टेट रहेगी इससे बाहर, और यहाँ पे अंदर आपका क्या रहेगा, this behaves as super conductor. ये आपका किसकी तरह काम करेगा भाई, सुपर कंडक्टर की तरह। यहाँ मान लीजिए एच वन है, so this is T one, यहाँ पे आपकी एच टू है, अगर और कम है तो ये आपका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, टी टू आपका आ जाएगा। यानी कि इन दोनों का आपका जो प्रोडक्ट है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, ये आपका इस तरीके से होना चाहिए कि आपका किसकी तरह बिहेव करे, वो सुपर कंडक्टर की तरह बिहेव करे। अब देखो क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड, आ, या फिर आपकी, आ, ये आपकी क्या होती है, ये आपकी ऐसा नहीं है कि एक्सटर्नल फील्ड है, this is not an external field, ये एक्सटर्नल फील्ड नहीं होती, ये आपकी इंटरनल फील्ड भी होती है। इंटरनल फील्ड का मतलब कैसे हुआ, जैसे आपके इलेक्ट्रॉन्स जब आपके मूव करते हैं, किसके अंदर मूव करते हैं, आपके कंडक्टर के अंदर, ठीक है, तो वो आप पे क्या करते हैं, कुछ मैग्नेटिक फील्ड आपका क्रिएट करते हैं, और वो मैग्नेटिक फील्ड आपकी क्या हो सकती है, ज्यादा बढ़ सकती है आपकी, जिससे आपकी Superconductivity क्या हो सकती है, लूज आपकी हो सकती है, ठीक है। So it is not necessary, it is not necessary, ये जरूरी नहीं है कि आपका क्या हो, it is not necessary an external field, ठीक है, ये आपका जरूरी नहीं है कि आपका क्या हो, एक्सटर्नल फील्ड हो, but it is, but it is, uh, it is the field, it is the field which is created by conductor itself, which is created by, ये आपकी वो भी हो सकती है जो आपका खुद कंडक्टर क्या करे, खुद से आपका बना दे, which is created by conductor itself. कैसे आपका बनाएगा, देखो जैसे अगर हम बात करें भाई आपकी, जैसे लाइट्स आपकी जहाँ से आती है या फिर आपके, आ, जहाँ से आपकी, आ, इलेक्ट्रॉन्स आपके ट्रेवल करते हैं, तो जब ट्रेवल करेंगे तो इलेक्ट्रॉन जब मोशन में है तो उसको हम क्या बोलते हैं, यानी, यानी कि वो आपका क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड आपका प्रोड्यूस करता है, और वो मैग्नेटिक फील्ड का जो मैग्नीट्यूड है वो आपका बढ़ जाए, यानी कि किससे बढ़ जाए, क्रिटिकल से आपका ज्यादा हो जाए, तब आपका कह सकते हैं Superconductivity आपकी क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। यानी कि हम इसको ऐसे बना सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपके पास में एक कंडक्टर है भाई, ठीक है, ये आपका बहुत ही लंबा कंडक्टर है, और इसको आपने प्लेस कर दिया है किसके अलोंग, आपका एक बैटरी के अलोंग। यहाँ से आपने एक बैटरी लगाई, ठीक है, ये आपका बैटरी के अलोंग है, ये आपका यहाँ से मान लीजिए, मान लीजिए आपका आपने सोर्स प्रोवाइड किया हुआ है और ये कंडक्टर है आपका, it is a conductor, ये पूरा का पूरा क्या है, कंडक्टर है। अब यहाँ से इसका जो आपका, आ, आ, करंट आपका रहता है, यहाँ पे आपका एम्पियर स्लो लगता है in, in, in a long straight wire. यहाँ से आपका करंट आपका क्या होता है, this is equal to, uh, H, uh, sorry, H C, it is equal to H, it is equal to आपका क्या होता है, H it is equal to I divided by two pi R. R is the radius, R आपका क्या है यहाँ पे, रेडियस है आपका, ठीक है। तो यहाँ से H it is equal to आपका क्या हो जाएगा, I divided by two pi R. और यहाँ से हम इसको कह सकते हैं I it is equal to आपका क्या हो जाएगा, two pi R into H, two pi R into H. इतना आपका क्या फ्लो करेगा, करंट। एच आपका क्या है यहाँ पे, H is the magnetic field. तो यहाँ से हमें पता है भाई, जब जैसे आपका कंडक्टर के थ्रू आपका करंट फ्लो करता है तो ये आपने कुछ क्या बनाता है, मैग्नेटिक फील्ड आपकी बनाता है, ठीक है, which is given by this formula I it is equal to two pi R H. और यहाँ से हम आपका कह सकते हैं कि आपका जो क्रिटिकल करंट है, क्रिटिकल करंट भी बोल सकते हैं, critical current I C it is equal to two pi R into H C, ठीक है। इस रूल को आपका बोलते हैं कौन सा रूल, सिल्बीज रूल, सिल्बीज रूल, ठीक है। ये आपका इसी के अंदर आता है सिल्बीज रूल। और सिल्बीज रूल आपका क्या बताता है कि if, if I is less than I C, it means, it means अगर करंट आपका क्रिटिकल करंट से कम है, it means H is less than H C, और मटेरियल किसकी तरह काम करेगा, material behaves as superconductor, material behaves as superconductor. Material आपका किसकी तरह काम करेगा भाई, सुपर कंडक्टर की तरह आपका काम करेगा। और दूसरी condition, if current is greater than I C, it means, it means इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, H is greater than H C. H आपका क्या हो गया, ज्यादा हो गया, और material behaves as normal conductor. Material किसकी तरह काम करेगा, अब नॉर्मल कंडक्टर की तरह काम करेगा, ठीक है। तो इस रूल को आपका बोलते हैं, कौन सा रूल होगा आपका, ये सिल्बीज रूल, ठीक है। आप इसको याद रखिएगा। देखो यहां से आपका एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, शायद, अ, दो हज़ार अठारह या उन्नीस के अंदर अभी आपसे पूछा गया था, यहां से भी आपका क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो I C it is equal to आपका क्या होता है, और डाय-, अ, आपकी कंडीशन भी आपकी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि आपका, अ, दोनों इफेक्ट कौन-कौन से होते हैं, टेम्परेचर जब लेस देन क्रिटिकल हो और फील्ड आपकी लेस देन क्या हो, क्रिटिकल फील्ड हो आपका, ठीक है। इसके अलावा आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि क्या इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी भी देखा जा सकता है। इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी का मतलब ये हुआ कि अगर आपका फ्रीक्वेंसी के अंदर कोई चेंज आएगा तो क्या Superconductivity आपकी लूज होगी या फिर नहीं होगी, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो इसके बाद में हम इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी और टाइप ऑफ कंडक्टर और साथ में इसकी कहां कहां एप्लीकेशन है वो भी आपका डिस्कस कर लेते हैं और फिर इसको फिनिश करते हैं।
हम Superconductivity को ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए मान लीजिए आपका नॉर्मल कंडक्टर है कोई भी, ठीक है, ये आपका नॉर्मल कंडक्टर किसकी तरह काम कर रहा है, सुपर कंडक्टर की तरह काम कर रहा है। So this is normal conductor. और इसको आपने क्या किया, इसको आपने अप्लाई किया किसके लिए, आपका मैग्नेटिक फील्ड के लिए, सॉरी ये आपने यहाँ पे अप्लाई किया। तो जैसे हम इसको अप्लाई करेंगे तो इलेक्ट्रॉन आप पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करते हुए सीधा आपके हो जाएंगे, ठीक है। पहले आपके आर्बिट्रेरी मूव कर रहे थे, फिर आपके सीधे आपके आ जाएंगे, सिमिलरली यहाँ से भी आपके सीधे आ जाएंगे। और सिमिलरली मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन ऐसा है जो यहाँ से आपका इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है डायरेक्ट, तो आपका क्या होगा, यहाँ से ये आपस में आपके क्या होंगे, टकरा जाएंगे। और जब ये टकरा जाएंगे तो वहां पे आपकी क्या प्रोड्यूस होगी, हीट प्रोड्यूस होगी, यानी कि टेम्परेचर आपका क्या हो जाएगा, temperature greater than critical temperature, ठीक है। और अगर आपकी मूवमेंट ज्यादा है, अगर आपकी मूवमेंट क्या है, ज्यादा है, ठीक है, तो आपका क्या होगा, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड आपकी क्रिएट होगी, it is also greater than it is also greater than critical magnetic field. यहां से अब देखो कई सारे हैं आपके, तो कई सारे आपके इकट्ठे मिलके जो मैग्नेटिक फील्ड आपकी बनाएंगे वो भी आपकी ज्यादा होगी, यानी it is also greater than critical field. तो और आपका साथ साथ क्या हो सकता है, यहाँ से ये आपका, सॉरी, और आपका क्या हो सकता है कि भाई आपने जो यहाँ पे सोर्स अप्लाई किया है ये आपका अल्टरनेटिंग सोर्स है, और अल्टरनेटिंग सोर्स की जो फ्रीक्वेंसी है it is very large, frequency क्या है, लार्ज है आपकी, तब उस केस में भी आपकी क्या हो सकती है, ये दोनों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई कर सकती हैं, ठीक है। तो ये दोनों, ये सारी कंडीशन आपकी तब होंगी जब आपका क्या होगा, नॉर्मल कंडक्टर, ओ सॉरी, हाँ, जब आपका क्या होगा, नॉर्मल कंडक्टर। तो सुपर कंडक्टर के केस में आपका क्या होना चाहिए, टेम्परेचर लेस देन क्रिटिकल होना चाहिए, फील्ड लेस देन क्रिटिकल होनी चाहिए सुपर कंडक्टर के केस में, और ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका सुपर कंडक्टर जो है ये आपकी एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर आपकी रिसर्च आगे होनी है, ठीक है ना। तो यहाँ से मैंने आपको बताया Superconductivity का सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन में आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने अभी आप तक आपको क्या बताया, एक तो मीजनर इफेक्ट, वहां पे आपका क्या होता है परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म, और एक आपका क्रिटिकल फील्ड के बारे में बताया H naught one minus T divided by T C, इसके ऊपर आपका कई बार आपका क्वेश्चन आ जाता है। और एक आपको मैंने बताया सिल्बीज रूल, सिल्बीज रूल का मतलब ये वो मैक्सिमम करंट है, maximum allowed current to retain superconductivity, इसको बोलते हैं मैक्सिमम, मैक्सिमम अलाउड करंट। ये आपका मैक्सिमम अलाउड करंट आपका होता है to retain, to retain superconductivity, ठीक है। ये आपका किसके लिए, Superconductivity के लिए मैक्सिमम अलाउड क्या है, करंट है आपका, that is critical current, या फिर आईसी आपका बोलते हैं। This is according to Silbey's rule. अभी तक आपने ये पढ़ा, ये दोनों कंडीशन आपकी किसकी है, नॉर्मल कंडक्टर की है, और इससे कम हो जाए तो सुपर कंडक्टर की तरह काम करेगा। तो यहां से आपको मैंने बताया जो आपका नॉर्मल कंडक्टर आपका होता है इसके अंदर आपकी वाइब्रेशन ज्यादा होती है, यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच में आपकी वाइब्रेशन जहां पे ज्यादा रहेगी वहां पे टेम्परेचर राइज आपका ज्यादा होगा, वहां पे क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड भी आपकी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, इस वजह से वो नॉर्मल कंडक्टर होता है। अदरवाइज अगर ये दोनों कम है तो आपका किसकी तरह काम करेगा, सुपर कंडक्टर की तरह आपका काम करेगा। अब हम यहाँ पे आपका देखते हैं what is the effect of frequency, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो यहां से अब हम देखेंगे effect of, effect of frequency, ठीक है, किसका इफेक्ट देखना है, फ्रीक्वेंसी का। तो superconductivity superconductivity Conductivity is measured is measured from ten is to power six hertz to ten is to power ten hertz, ठीक है। अगर इससे ज्यादा होगी, if more than this frequency, if more than, if more than this frequency, fluctuation will be higher, fluctuation आपकी क्या होगी, हायर होगी, fluctuations will be higher, will be higher and, and और फ्लक्चुएशंस अगर आपकी ज्यादा होंगी तो, uh, एंड it behaves as, और ये किसकी तरह काम करना शुरू कर देगा, and it behaves as normal conductor, ठीक है, नॉर्मल कंडक्टर की तरह आपका काम करना स्टार्ट कर देगा। तो यहां से हम कह सकते हैं next point, superconductivity is measured up to radio frequency, superconductivity is measured up to radio frequency, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए ये वाला क्वेश्चन कि भाई इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी के ऊपर आपका क्या रहता है, तो इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी के ऊपर, इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी यानी कि ten is to power thirteen hertz के ऊपर आपका जो सुपर कंडक्टर होता है, it behaves as, superconductor behaves as normal conductor. ये आपका किसकी तरह काम करता है भाई, नॉर्मल कंडक्टर की तरह आपका काम करता है, ठीक है। ये आपका कंडीशन हुई इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी की। तो फ्रीक्वेंसी की रेंज मैंने आपको बताई, it is only up to radio frequency, और इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी के ऊपर जाके आपके Superconductivity क्या हो जाती है, लॉस हो जाती है। एक और चीज आपकी कई बार पूछी जाती है, पॉइंट भी आप नोट कर लीजिए एंट्रोपी के रिगार्डिंग। If entropy increases, अगर आपकी एंट्रोपी क्या होगी, if entropy increases, अगर आपकी एंट्रोपी बढ़ेगी यानी कि आपका रैंडमनेस बढ़ेगी, तो इसका मतलब आपका सुपर कंडक्टर किसकी तरह काम करेगा, superconductor behaves as, behaves as normal conductor. ये आपका किसकी तरह काम करेगा भाई, नॉर्मल कंडक्टर की तरह आपका काम करेगा। तो ये थे आपके कुछ Superconductivity के पॉइंट्स। अब आ, हम इसके अंदर टाइप, आ, दो टाइप के आपके superconductor, types of superconductor discuss करते हैं, और फिर आपका लास्ट में what is the application of superconductors. So next is types of superconductor. Types of superconductor, कितने टाइप के आपके सुपर कंडक्टर होते हैं? ये आपके दो टाइप्स के होते हैं। जैसे आपने हार्ड फेराइट और सॉफ्ट फेराइट पढ़ा है या फिर हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल और सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल पढ़ा, वैसे ही आपके two types of superconductors आपके होते हैं। टाइप वन या टाइप टू आपका बोल सकते हैं, this is type one, type one इसको बोलते हैं आपका सॉफ्ट, सॉफ्ट सुपर कंडक्टर, ठीक है। एक आपके सॉफ्ट सुपर कंडक्टर होते हैं और एक आपके टाइप टू जिनको बोलते हैं आपका hard superconductor, hard superconductors, ठीक है। दो टाइप के आपके सुपर कंडक्टर हैं।
तो सॉफ्ट सुपर कंडक्टर के अंदर आपका क्या होगा, यहाँ पे low value of, low value of critical temperature, temperature की जो वैल्यू है वो आपकी क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है। टीसी की वैल्यू आपकी क्या रहेगी, कम रहेगी, as well as low value of critical field, field की भी जो आपकी वैल्यू है वो भी आपकी क्या रहेगी, यहाँ पे कम रहेगी। सिमिलरली हार्ड वाले के केस में या टाइप टू के केस में यहाँ पे आपका क्या कह सकते हैं, high value of, high value of critical temperature, यानी कि टीसी की वैल्यू आपकी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी टीसी, ठीक है। और यहाँ पे second point, high value of critical field, critical field की जो वैल्यू है ये भी आपकी क्या रहेगी, it is also higher, ठीक है। दोनों आपकी क्या रहेंगी, ज्यादा रहेंगी। इसके एग्जांपल और यहां से आपका क्या है, it completely follows, ये कंप्लीटली फॉलो करता है किसको, it completely follows Meissner effect, ये कंप्लीटली आपका किसका फॉलो करता है, Meissner effect and follows Selby's rule, follow Selby's, Selby's rule, दोनों को आपका फॉलो करता है, मीजनर इफेक्ट को भी फॉलो करता है और साथ में सिल्बीज, अ, रूल को भी आपका फॉलो करता है। इसका एग्जांपल आपका क्या है, इसका एग्जांपल है आपका मरकरी। मरकरी जिसका कितना होता है, 4.81 डिग्री केल्विन, इतना आपका क्रिटिकल टेम्परेचर आपका होता है, ठीक है। और यहां से अगर हम इसकी बात करें हाई, हार्ड सुपर कंडक्टर के केस में, it shows, it shows deviation, it shows deviation from Selby's rule. एक तो ये सिल्बीज रूल से आपका डेफ-, डेविएशन दिखाता है, यानी कि सिल्बीज रूल को कंप्लीटली फॉलो नहीं करता। और दूसरा इसके अंदर हम कह सकते हैं it does not follow, it does not follow, it does not completely कर सकते हैं, does not completely follow, completely follow, अच्छी तरीके से फॉलो नहीं करता किसको, मीजनर इफेक्ट को, मीजनर इफेक्ट को भी अच्छे से फॉलो नहीं करता है। और इसके एग्जांपल आपको मैंने बताई थी, इसके एग्जांपल आपकी क्या होती हैं, V three G A, N B three S N और N B three G E. ये जो कमर्शियल आपके सुपर कंडक्टर हैं, these are the example of hard superconductor, ठीक है। इसके बाद में एक आपका यहां से, ये तो आपका हो गया इन दोनों के बीच में डिफरेंस। नेक्स्ट पॉइंट हम इसके अंदर आपका लिख सकते हैं, जो नियोबियम और जिरकोनियम का एक आपका सुपर कंडक्टर होता है, it can produce a, uh, magnetic field of 4 tesla. It can, niobium zirconium superconductor can produce, can produce a field of, a field of 4 tesla. कितने की आपकी, 4 टेस्ला की। और अगर हम बात करें V three G A, V three G A and N B three S N T I, ठीक है, तो ये आपका जो होता है it can produce, it can produce a field of, a magnetic field of 20 tesla. ये कितने की आपकी प्रोड्यूस कर सकता है, 20 टेस्ला की। तो ये आपके कुछ थे सुपर कंडक्टर्स के बारे में, टाइप्स ऑफ सुपर कंडक्टर। अब हम इसके अंदर आपका देखते हैं application of superconductor. So application of superconductors, application का मतलब इसके क्या क्या यूज है, application of Super conductor superconductors के आपकी क्या क्या एप्लीकेशंस हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका हम इसमें बता सकते हैं, it is used in electronic switching device, electronic switching device, electronic switching device के अंदर इसका यूज होता है। इलेक्ट्रॉन स्विचिंग डिवाइस, जिसको आपने सुना भी हो कभी, कॉल्ड, कॉल्ड क्रायट्रॉन्स, ठीक है। और ये आपका किसके ऊपर बेस्ड है? Based on destruction of superconductivity, based on destruction of superconductivity, ठीक है, superconductivity and in higher magnetic field. जब मैग्नेटिक फील्ड आपकी क्या होती है, हाई होती है तब, ठीक है। फिर और इसके अंदर आपका क्या कह सकते हैं, और ये आपका यूज होता है, it is used in, it is used in high energy physics, ठीक है। हाई एनर्जी फिजिक्स के अंदर सुपर कंडक्टर्स का ये आपका यूज होता है। थर्ड आपका बोल सकते हैं it is used in, it is used in nuclear fusion, ठीक है। और आपका कहाँ पे यूज होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन के अलावा इसको बोल सकते हैं इन मेडिसिन, इन मेडिसिन्स या मेडिकल जो फील्ड होती है आपकी होती है, in medicines it is used, it is used in MRI. MRI का मतलब magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging, ठीक है, एटसेट्रा। यहाँ पे आपका क्या होता है, यूज होता है आपका। और आपका कहाँ पे यूज होता है, it is used in, it is used in levitations, magnetic levitations, it is used in magnetic levitation, magnetic levitation, जहां पे आपका बुलेट ट्रेन का जो कंसेप्ट आपका है वो मैग्नेटिक लेविटेशन बेस्ड है। सुपर कंडक्टर्स आपके वहां पे यूज किए जाते हैं। और आपका क्या यूज होता है, it is used in motor and generators, it is used in, it may be used, ठीक है, used it may be used, क्योंकि इससे आपका क्या हो जाता है, अगर आपका रेजिस्टेंस जीरो होगा तो आई स्क्वायर आर लॉस आपके क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। May be used in motors and generators, motors, generators etcetera, ठीक है। तो ये आप पे कुछ यूज हैं किसके, सुपर कंडक्टर्स के, और ये था आपका किसके बारे में, सुपर कंडक्टर्स के बारे में। तो यहाँ पे आपका बेसिक खत्म होता है किसका, मैग्नेटिक सर्किट का, ठीक है। अब हम आ, आपका नेक्स्ट आपका टॉपिक जो है इससे रिलेटेड आपका पढ़ेंगे, यानी Superconductivity नहीं, जो मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं उन्हीं को आपका जब मटेरियल्स, जब मशीन्स आपका स्टार्ट करेंगे उससे पहले हल्का हल्का थोड़ा सा रिवाइज करेंगे, फिर आपका मशीन स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए thank you, thank you so much.